दोस्तों नमस्कार, मैं दीपक पांडे मुदगल और आप देख रहे हैं The Nation. मामला बेहद सनसनीखेज है और सनसनीखेज जो मामला है ये उठ रहा है बिहार के रांची से, जहां पर एक BJP महिला नेत्री की दरिंदगी सामने आ रही है। ये BJP महिला नेत्री जो है उसने एक आदिवासी महिला को अपने घर में 8 साल तक बंधक बनाकर रखा और बंधक बनाने के साथ-साथ उसके संग वो सारी क्रूरता की हदें पार कर दी जिनके विषय में आप सोचकर भी आपकी रूह कांप जाएगी। ऐसा करने वाली BJP नेत्री जो है वो खुद स्टेट कन्वीनियर है, मतलब झारखंड की बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की स्टेट कन्वीनियर, मतलब राज्य की संयोजक है। और साथ ही महे, महेश्वर पात्रा पूर्व रिटायर्ड आईएएस की पत्नी है जिनका नाम है सीमा पात्रा। ये सीमा पात्रा जो महिला है ये वास्तविकता में विपक्ष कह रहा है महिला के नाम पे धब्बा है और आदिवासी महिला के साथ जो क्रूरता की सारी हदें पार कर गई है, इसको लेकर क्या द्रौपदी मुर्मू कुछ कहेंगी जो देश की राष्ट्रपति हैं? भाजपा की कथनी और करनी में कितना फर्क है, हम इस बात पर आज चर्चा करने वाले हैं और यह भी आपको बताने वाले हैं क्या आदिवासी महिला को राष्ट्रपति बना देने से पूरे देश की आदिवासी महिलाओं के साथ शोषण बंद हो जाएगा या उनके साथ जो हो रही क्रूरता है वो खत्म हो जाएगी। ये एक सवाल बन गया है अब यहां। और कैसे उस महिला को छुटाया गया, कैसे उस महिला को, अ, न्याय मिला, किस तरीके से ये बातें सामने आई, ये मैं आपको सिलसिलेवार बताता हूं। कैसे सीमा पात्रा जो भाजपा की महिला, अ, नेता हैं और ये स्टेट कन्वीनियर हैं, कैसे इनका राज पर्दाफाश हुआ। तो चलते हैं हम रांची की उस जगह पर जहां अशोक रोड जो सबसे पॉश एरिया है, जहां पर ये सीमा पात्रा या यूं कहें कि महेश्वर पात्रा पूर्व रिटायर्ड आईएएस की पत्नी रहती हैं। उस पॉश एरिया में बीते 8 साल पहले एक दिव्यांग महिला को लाया जाता है अपने घर में रोटी पानी के लिए और काम कराने के लिए, कि ये कह के कि भाई हम तो आपको रोटी पानी देंगे और साथ में आपको कुछ घर का काम करना पड़ेगा, मतलब इसको कहते हैं होममेड। तो एक घरेलू, अ, नौकर को रखा जाता है। लेकिन जब वो ये कहता है कि मेरे को घर जाना है, एक दिन की छुट्टी दे दीजिए, अब यहां से समझिए पूरी स्टोरी। एक दिन की छुट्टी मांगने पर उसको लोहे की रॉडों से मारा जाता है इसके बाद फिर कभी अगर वो छुट्टी की बात कर दे तो गर्म तवे से उसको जलाया जाता है। फिर कभी छुट्टी की बात कर दे तो उसको कमरे में बंद कर कर रखा जाता है और इसके बाद ही उसको आठ आठ दिन तक भूखा तड़पाया जाता है। भूख प्यास से कमर तोड़ती हुई ये महिला इतनी कमजोर हो गई थी कि समझ के देखिएगा तो बस जान ही जाने वाली थी। लेकिन किस तरीके से वो कहती है कि अगर आज मैं जिंदा हूं तो सिर्फ और सिर्फ आ, सीमा पात्रा के जो बेटे हैं आयुष्मान, उनकी वजह से। आयुष्मान ने मदद की है सी, आ, सुनीता पात्रा की, मतलब सीमा पात्रा के जो बेटे हैं आयुष्मान, उन्होंने उस सुनीता की मदद की है। जो आदिवासी महिला है उसका नाम सुनीता है, जो झारखंड के गुमला क्षेत्र की रहने वाली है, आदिवासी एरिया है। तो किस तरीके से इस आदिवासी महिला से लगातार इसके संग क्रूरता की सारी हदें पार हो रही थी और इस विषय को लेकर कईयों बार आयुष्मान ने अपनी मां को रोका, अपनी मां मतलब सीमा को, जो सीमा पात्रा भाजपा नेता हैं, उनको रोका कि इस तरीके से इस दिव्यांग के साथ आप व्यवहार नहीं कर सकती। लेकिन वहीं पर वो रुकी नहीं, रुकी नहीं। उसने उल्टा अपने बेटे को मानसिक पागल बताकर कि ये मानसिक रोगी है और उसको कांके में भर्ती करवा दिया, मतलब वहां का मनोरोग चिकित्सक जो चिकित्सालय है उसमें भर्ती करा दिया गया। इसके बाद सुनीता के साथ जुल्मों की कहानी और बढ़ती ही चली गई। यहां तक कि बताया जा रहा है कि उससे फर्श पर जो पेशाब थी वो तक चटवाई जाती थी कि जीभ से पेशाब को चाटो। मतलब सोच के देखिए कि मानसिकता कितनी गंदी हो चुकी थी। अब आप सोच रहे होंगे इस महिला पर एफआईआर हुई या नहीं, इस पर भी हम लिए चलते हैं और कैसे अब इसको छुड़ाया गया। वहीं पर बात आती है कि विवेक बास्की नाम के व्यक्ति जो सचिवालय में काम करते हैं, उनको किसी ने कॉल किया। कहा यह जा रहा है कि बेटे आयुष्मान ने सचिवालय में विवेक बास्की जो उनके मित्र हैं उन्हें बताया, या यूं कहा जा रहा है कि सुनीता ने किसी भी तरह यह जानकारी आयुष्मान के मित्र विवेक बास्की तक पहुंचाई और विवेक बास्की को जब यह खबर पता, पता पड़ी तो उन्होंने वहां के डीसी को सूचित किया और डीसी जो उपायुक्त हैं उनको सूचित किया राहुल कुमार सिन्हा को। राहुल कुमार सिन्हा ने मजिस्ट्रेट के नेतृत्व में एक टीम गठित करवाई, जिस टीम ने यह रेस्क्यू किया और वो सारे पुलिस वाले वहां पर पहुंचते हैं जिन्हें मजिस्ट्रेट के नेतृत्व में खड़ा किया जाता है। और ये सब अशोक रोड स्थित रांची में उनके सीमा पात्रा के घर में दबिश देते हैं और उस आदिवासी महिला को छुड़ाया जाता है। लेकिन उस महिला की हालत इतनी ही नाजुक हो गई थी कि वो चलने और उठने के काबिल भी नहीं थी, जहां से ले जाकर उसको मेडिकल जांच के बाद रिम्स में भर्ती कराया जाता है, रांची का, Ranchi medical institute, institute of India. तो रिम्स में भर्ती कराया जाता है, Ranchi medical institute of science में और भर्ती कराने के बाद आगे की कार्यवाही को पूरा किया जाता है। अगरोड़ा थाने के अंदर बताया जाता है, अगरोड़ा थाने के अंदर जो एफआईआर है वो दर्ज कर ली गई है। अब जो एफआईआर दर्ज की है वो किन धाराओं में, वो मैं आपको बता देता हूं। धारा 323 मारपीट की धारा, धारा 325 बताते हैं कि लोहे की राडों से मारा, जिसमें उनके दांत भी टूटे हैं, पैर की हड्डी भी टूटी है उस दिव्यांग की। देखिए, महिला आदिवासी भी है और दिव्यांग भी है। अब कथनी और करनी में भाजपा के कितना फर्क है कि एक तरफ बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ और दूसरी तरफ बेटी को ही घर में बांधकर मारपीट करते जाओ। ये है भाजपा की कथनी और करनी। और वो भी वो महिला जो स्टेट कन्वीनियर, प्रदेश संयोजक है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की, और लेक्चर देती है और फोटो शेयर करती है। धारा 346 में मुकदमा है, इसके बाद धारा 374 में मुकदमा है। ये चार धाराओं के तहत मुकदमा दर्ज किया है। वहीं पर एक धारा और है जो S C S T act, Harijan act लगाई जाती है, उसके अंदर भी 1989 की धारा के तहत यह मुकदमा कायम कर लिया गया है। पर सीमा पात्रा जो भाजपा की महिला नेता हैं, उनकी अभी गिरफ्तारी नहीं हो पाई है। गिरफ्तारी को लेकर संशय बना हुआ है कि किस तरीके से इस महिला की गिरफ्तारी होगी। क्या पूर्व रिटायर्ड आईएएस अफसर की बीवी होने के नाते या भाजपा की महिला नेता होने के नाते इनको छोड़ दिया जाएगा? ये सारी बातें अब एक प्रश्न बन रही हैं, इनको समझने की जरूरत है। बात यह है कि क्या भाजपा का चाल और चरित्र इस तरीके से है जो आपको हम बता रहे हैं या कुछ और है? अब आप समझ के देखिए कि एक तरफ आदिवासी महिला राष्ट्रपति बनती है और दूसरी तरफ महिला आदिवासी पर 8 साल से जुर्म चल रहे होते हैं, और इन जुर्मों की कहानी क्या पता कितने एरियो में और होगी, कितने ऐसे जिले होंगे, कैसे इतने राज्य होंगे जहां पर ऐसी कई सुनीता, सुनीता जो सुनीता जैसी, सुनीता खाका पूरा नाम है, सुनीता खाका जैसी आदिवासी लड़कियां या ऐसी गरीब बच्चियां किसी के यहां बंधक बनकर रह रही होंगी और जिनकी कहानी कभी बाहर नहीं आ पा रही है। तो अगर ऐसा कोई आपको दिखे तो तुरंत ऊपर और अपर आयुक्त को सूचित करें, जिससे कि ऐसी महिलाओं को न्याय मिल पाए। इस वीडियो के माध्यम से हम यही संदेश जरूर देना चाहेंगे कि अगर आपके आसपास ऐसा कोई भी कृत्य हो रहा है तो उसकी सूचना जरूर अपर आयुक्त को दें, या आप चैनल के साथ अपने आ, ऐसा कुछ भी कंटेंट है उसको पोस्ट में शेयर जरूर करें जहां पर ऐसी घटनाएं होती हैं, क्योंकि ये घटनाएं बेहद ही निंदनीय हैं और महिला के साथ हो रही और भी ज्यादा। बात यही है कि जिस तरीके से राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जब राष्ट्रपति बने तो दलितों का कितना उद्धार हुआ ये सबने देखा होगा। क्या राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू बना देने से आदिवासियों के संग न्याय हो रहा है, ये भी आपके सामने है।
तो कथनी और करनी दोनों में फर्क है। बने रहिए हमारे साथ। मैं दीपक पांडे मुदगल और आप देख रहे थे The Nation. धन्यवाद, जय हिंद।